हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हलवाई लोग जो है ना बालूशाही कैसे बनाते हैं, कैसे उनकी बालूशाही इतनी अच्छे से फूल करके आती है और बहुत ही बढ़िया बनती हैं। और ये आप देखिए कितनी बढ़िया सिक करके फ्राई होकर के तैयार होती है। कैसे इनको फ्राई करते हैं, कैसे इनको बनाते हैं और किन किन चीज़ों का यूज करते हैं। तो ये लिया है एक के जी मैदा, ये आप देख सकते हो नॉर्मल मैदा है जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाता है। एक के जी मैदे के अंदर ये डाल रहे हैं 200 एम एल जो होता है वो घी, 200 ग्राम घी का यूज किया, एक चिमटी नमक है और लगभग एक टीस्पून बेकिंग सोडा और थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर और पानी 400 एम एल से 500 एम एल के बीच का जो है वो पानी डो प्रिपेयर करने में देख सकते हैं आप यूज किया है।
बताओ सामान बताओ थे के के गाले हो।
तो ये एक किलो मैदे का जो डो है ना वो तैयार किया कर लिया है। इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। अब ये देखिए किस तरह का डो होता है वो भी आप देख सकते हैं। डो को आधे घंटे के लिए रख दिया था और अब इसको थोड़ा सा चिकना कर रहे हैं।
अच्छा इम कलर भी डालो के?
तो डो को जो सामान डाल करके सारा मिक्स करके अच्छे से डो साँध लिया, जैसे हम रोटी का डो सानते हैं ना ठीक वैसे ही। उसके बाद में इसके एक साइज़ की लोई कटिंग कर लेंगे और लोई कटिंग करने के बाद सीधा इसको रफ सा ऐसे गोल गोल है ना साइज में इसको बना लेते हैं। कैसे बनाते हैं देखिए हलवाई लोग आप देख सकते हैं, इस तरह से सीधा गोल गोल बनाया, बीच से थोड़ा सा दबाया, फिर इस तरह से सारी जो बालूशाही है ना वो बना लेते हैं। ठीक सिंपल तरीके से मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ जो हलवाई भैया बालूशाही बना रहे हैं, फिर उसको कैसे सेकते हैं, कैसे फ्राई करते हैं, कैसे उसको चाशनी के अंदर डाल करके उसको प्रिपेयर कर लेते हैं। तब देख सकते हो सारी बालूशाही को ऐसे बना करके तैयार कर लिया है। और इसके बाद अब इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए जो तेल होता है या फिर घी होता है जिसके अंदर आप फ्राई करना चाहो तो उसको एक बालूशाही को डाल करके देख लो, हल्के बिल्कुल बबल्स आने चाहिए, तेल बिल्कुल गर्म नहीं ज़्यादा होना चाहिए, एकदम हल्का हल्का तेल गर्म हुआ है तो आप देख सकते हो इस तरह से एक एक बालूशाही है ना साइड के अंदर डाल देते हैं ताकि नीचे चिपके भी नहीं तले के अंदर। और जो चौड़े तले वाली जो है ना कढ़ाई का यहाँ पे यूज किया गया है, जिसका तला ज़्यादा गहरा नहीं है और जो चौड़े पैंदे वाली जो है उसकी चौड़ाई ज़्यादा है, गहराई ज़्यादा नहीं है, इस तरह की कढ़ाई का यूज किया है। और आप देख रहे हो बिल्कुल हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं और सारी को एक एक बालूशाही को इस तरह से धीरे धीरे डाल दिया है। इसके अंदर बेकिंग सोडा डाला हुआ है तो ये बहुत ही अच्छे से फूल करके तैयार होगी और अच्छे से इसके अंदर मोइन भी डाला हुआ है घी का, तो ये बहुत ही बढ़िया बन करके रेडी होगी। हम भी अपने घर पे इसी तरह से बना सकते हैं। बस यहाँ पे फ्राई करने के लिए आपको जो घी या तेल का इस्तेमाल करें वो बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए। उसके बाद आपको इसमें डालना है और उस डालने के बाद में लगभग मैंने देखा, प्रॉपर वहाँ पे खड़े रह करके देखा, लगभग 30 से 40 मिनट तक इनको फ्राई किया तो ये अच्छे से फ्राई होकर के तैयार हुई थी। तो लमसम इसको फ्राई होते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और ये बिल्कुल हल्का हल्का इस तरह से देख फूल करके तैयार होके आई है। अब इसके सीखने की प्रोसेस स्टार्ट होगी। तो ये बीच का जो होल है ना वो मेंटेन यहाँ पे कर रहे हैं कि ये कहीं से इस तरह से अच्छे से पक जाए, अंदर तक ये अच्छे से। बिल्कुल स्लो फ्लेम है और 30 से 40 मिनट तक इनको ऐसे पलट पलट करके अच्छे से पका रहे हैं, दोनों तरफ से एक जैसी रहे। तो इस तरह से बनती है बालूशाही जो कि हलवाई भैया बना रहे हैं। और उसके बाद में इसको निकाल करके जो जलेबी की चाशनी होती है ना, उस तरह की चाशनी होती है, उसके अंदर डाल करके फिर इसको मीठी बालूशाही तैयार कर लेते हैं। तो इसको कई कई दिनों तक ये फीका स्टोर करके रखते हैं। जब ज़रूरत होती है ना तब गरम चाशनी के अंदर डालते हैं और फिर इनको ये सप्लाई कर देते हैं। तो इस तरह से मैंने देखा ढेर सारी बालूशाही तैयार हो रही है यहाँ पे और बहुत ही बढ़िया गजब की बालूशाही देखते ही ऐसे मुंह में पानी आ जाए, इतनी अच्छे से फ्राई होकर के तैयार हुई। तो मुझे बहुत अच्छी लगी। अब आप देख सकते हो ये ठंडी हो चुकी है और इनको स्टोर किया जा रहा है। जब इनको सप्लाई करना होता है तो गर्म चाशनी के अंदर डालते हैं, फिर इनको तैयार करके सप्लाई कर करते हैं। तो हम भी इसी तरह से स्टोर करके रख सकते हैं, घर पे बना सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका है। तो आज की हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.